नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, अभी जो एनटीपीसी की ट्वेल्थ लेवल वाली वैकेंसीज आई हैं 21 सितंबर से 20 अक्टूबर 2024 इसकी फॉर्म भरने की तिथि है। आवेदन करने पर पहली चीज़ मांगी जाती है किस आरआरबी से आप फॉर्म भरेंगे। इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, जहाँ से कम कट ऑफ जाती है वो आरआरबी आप सेलेक्ट कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो देख लेना। सेकेंड चीज़ जो इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है, जो एक आरआरबी में आप यहाँ पर पोस्टों की वरीयता देंगे ना, कौन सी पोस्ट को पहली वरीयता पर, कौन सी को दूसरी, किसको तीसरी और चौथी, क्योंकि चार प्रकार की पोस्ट है। काफ़ी आरआरबी में तीन टाइप की मिलेगी और कुछ में चार टाइप। तो इस हेतु अपन ने एनटीपीसी में ऑलरेडी 2019 में सिलेक्टेड कैंडिडेट से यहाँ पर बात की है और उनकी राय इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जो गलती उन्होंने 2019 में की थी वो आपको रिपीट नहीं करनी है। उनके अकॉर्डिंग कौन सी पोस्ट है वो बेस्ट रहेगी, बिल्कुल शांतिप्रिय है, प्रमोशन आपका अच्छा हो जाएगा, यानी जॉब लगने पर फिर पछताएं ऐसा केस नहीं आएगा। तो काफ़ी कैंडिडेट है, इस प्रकार से अपन ने बात की है, उनकी राय यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ जो ऑलरेडी यहाँ पर रेलवे में एम्प्लॉई है। अब देखिए, पोस्ट बहुत कम है, वैकेंसीज कम है और उसमें एक सीट आपकी सुनिश्चित करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस, स्मार्ट यहाँ पर तैयारी करनी पड़ेगी। स्मार्ट तरीका है मॉक टेस्ट देना, अपनी कमियों को पहले एग्जाम से पहले जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए और अपनी कमियों को देखिएगा कौन कौन सी गलती आप बार बार कर रहे हो, समय रहते उसमें सुधार करेंगे तो आपका ज़रूर SELECTION होगा। वो कैसे आप कर सकते हो, Test book Pass Pro join करना, जिनको पता नहीं Pass Pro का, तो इसमें आपके सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट प्रीवियस ईयर के पेपर सहित मिल जाएंगे, उनका बेहतर ढंग से एक्स्ट्रा फैक्ट सहित विश्लेषण रहेगा और बार बार जो आप मिस्टेक करते हो वो उसको नोट करते हुए आप स्मार्ट तरीके से तैयारी करेंगे, टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो जाएगा। अभी ऑफर के तहत आपको टीटीजी के कूपन कोड्स में तेरह परसेंटेज का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। और Pass Pro अभी मैंने चेक किया तो दो साल वाला है ना, ये काफ़ी किफ़ायती पड़ रहा है। जैसे एक साल का छः सौ आठ में, दो साल का छः सौ पंचानवे में टीटीजी के कूपन कोड के बाद में, यानी एक साल के यहाँ पर लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास रह जाएगा। दो साल में रेलवे की आए या एसएससी की आए, कोई भी वैकेंसीज आए इंडिया लेवल में, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट प्रीवियस ईयर के पेपर सहित आपको मिल जाएंगे। और मॉक टेस्ट में भी अलग अलग टाइप वाइज, चैप्टर वाइज है, फुल मॉक है, सब्जेक्ट वाइज सारा कुछ मिल जाएगा। कैसे ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर देखना टीटीजी के कूपन कोड से। अब यहाँ पर एक एक करके जो कैंडिडेट से बात की है उनका आपको स्क्रीनशॉट बताता हूँ। भानु प्रताप मीणा, ये जूनियर अकाउंट असिस्टेंट है, लेवल फाइव में, कोलकाता से हैं। इनसे पूछा कि ये जो चार टाइप की पोस्ट है ना आपके समक्ष, एक कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, ये लेवल थ्री की है, बाकी account clerk cum typist level two की, junior clerk cum typist level two की और ये भी लेवल टू की। इन पोस्ट में कौन सी पोस्ट है वो वरीयता पर आप देना चाहेंगे, तो इनका जवाब था कि हम तो पहली वरीयता दो नंबर वाले को देंगे, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है। इसमें आप डिपार्टमेंटल के दो एग्जाम पास करके तीन साल में लेवल फाइव में हो जाओगे और जूनियर अकाउंट असिस्टेंट आप बन जाएंगे, यानी प्रमोशन अच्छा है। और वर्किंग डे भी यहाँ पर आपका डीआरएम ऑफिस में जॉब लगती है तो पाँच दिन का वर्किंग रहेगा और सैटरडे संडे ऑफ रहेगा, तो ये अच्छी बात है। एक और कैंडिडेट जिन्होंने डायरेक्टली बताया कि जो पहली पोस्ट है सेम इन्होंने बताई, अकाउंट वाली बताया, सेकंड जूनियर वाली बताया, फिर सीसीटीसी और टीसी। एक बार दोबारा मैं आपको पोस्टों के बारे में बता देता हूँ। कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, लेवल थ्री की इक्कीस हज़ार सात सौ से आपके पेमेंट स्टार्ट होगा और ये बी टू मेडिकल स्टैंडर्ड की है। और इसमें आप देखेंगे टाइपिंग वाली पोस्ट, तो ये दो है टाइपिंग वाली पोस्ट, एक है अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, दूसरी है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है।
मैक्सिमम कैंडिडेट ने इस, इन पोस्टों को बेस्ट बताया है, इसका कारण भी यहाँ पर नीचे अपन बताएंगे। और ट्रेन क्लर्क की पोस्ट है, इनको सबसे लास्ट वरीयता पर कैंडिडेट दे रहे हैं। जो ऑलरेडी रेलवे में एम्प्लॉय है ना, इनको लास्ट पर दे रहे हैं ट्रेन क्लर्क को। अब मेडिकल स्टैंडर्ड में ए थ्री, वैसे ट्रेन क्लर्क की तो बहत्तर पोस्ट ही है मिलने वाली, और कुछ आरआरबी में तो है ही नहीं वैकेंसीज, ये पोस्ट है ही नहीं, तो इसको तो आप एक तरीके से लास्ट में दे सकते हो, बाकी मिलने एक नंबर पे देंगे तब भी संभावना कम बनेगी। और वैसे ही लास्ट पर प्रेफर कर रहे हैं यहाँ पर एम्प्लॉय। और टफ मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो ऐसा बी टू में आपका चश्मा अलाउ है, चार डायोप्टर का चश्मा चल जाएगा। सी टू में तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, तो मेडिकल स्टैंडर्ड भी इतना टफ नहीं है सभी में। और यहाँ पर इन केवल इन दो पोस्टों के लिए आपका टाइपिंग होने वाला है, बाकी C B T one, C B T two सभी के लिए कॉमन है। एक और कैंडिडेट्स यहाँ पर जो ऑलरेडी रेलवे में जॉब कर रहे हैं, उन्होंने बताया अगर स्थायी एक जगह जॉब और वीकली दो दिन छुट्टी चाहिए ना, बिल्कुल शांति वाला, बिना झंझट का काम है और नाइट शिफ्ट ना हो, डे में हो जाए काम और ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं हो, नहीं तो रेलवे में ट्रांसफ़र बहुत हो जाते हैं। ये दो पोस्ट है ना, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इनमें नाइट ड्यूटी नहीं होगी, आपका डेस्क जॉब रहेगी। आपको मैंने एनटीपीसी ग्रेजुएट लेवल में भी अकाउंट वाली को पहले वरीयता पर दी थी और यहाँ पर भी जो ऑलरेडी कार्मिक है वो इनको पहली वरीयता पर दे रहे हैं। थर्ड पर ये सी सी टी सी दे रहे हैं, हालांकि ये तीसरे लेवल थ्री की पोस्ट है उसके बावजूद तीसरे स्थान पर दे रहा है। पैसा ज़्यादा है इसमें, लेकिन रनिंग ड्यूटी और एक दिन रेस्ट है केवल। ट्रेन क्लर्क को चौथे स्थान पर, इसमें वैसे ही वैकेंसीज कम है ट्रेन क्लर्क में। तो जैसे एक ट्रेन क्लर्क है ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं ट्रेन क्लर्क की एनटीपीसी 2019 में, इनको जब ये सवाल पूछा इन्होंने कहा जो यहाँ पर आपने सवाल पूछा ना वो सेम वरीयता हम देना चाहेंगे, यानी कमर्शियल कम टिकट क्लर्क जो लेवल थ्री को पहले पर रख रहे हैं, फिर अकाउंट वाले अच्छी पोस्ट है जूनियर को दे रहे हैं और लास्ट में ट्रेन क्लर्क को दे रहे हैं। ये ट्रेन क्लर्क है उसके बावजूद ये लास्ट में रख रहे हैं इसको। जब रेलवे में ट्रेन मैनेजर पर जॉब कर रहे दीपक जी से पूछा गया सवाल, तो इन्होंने क्या क्या वरीयता दी है। इन्होंने सीसीटीसी को कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है लेवल थ्री को पहले वरीयता पर, फिर junior clerk cum typist, account clerk और ट्रेन क्लर्क, और इनकी कुछ यहाँ पर वॉइस भी आपको बता देता हूँ।
सीसीटीसी और ट्रेन ट्रेन क्लर्क, इनमें नाइट ड्यूटी भी होती है, शिफ्ट वाइज चलती है। सीसीटीसी मल्टीपर्पज़ है, उनसे आपका टीटी के तौर पर भी काम कराया जाता है, मालबाबू के तौर पर भी स्टेशन पे, कभी कभी ऑफिसों में भी काम कराया जाता है, डीआर ऑफिस के कमर्शियल डिपार्टमेंट में। तो अगर डीआर ऑफिस के कमर्शियल डिपार्टमेंट में तो, तो नाइट नहीं रहती, दिन की ही रहती है जॉब। अगर स्टेशन पे टीटी के तौर पे हो या मालबाबू के तौर पे हो तो उनकी शिफ्ट वाइज ड्यूटी रहती है और वीकली एक ऑफ होता है। प्रमोशन भी अच्छे हैं, आप छियालीस सौ तक उससे ऊपर भी जा सकते हैं और पीरियोडिकली अच्छे प्रमोशन है। तो अगर नाइट शिफ्ट से आपको कोई दिक्कत नहीं है तो आप इसको ले सकते हैं। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट दोनों ऑफिस की जॉब है, दोनों डीआरएम ऑफिस की जॉब है। ऑफिस अच्छा मिलता है आपको, फाइव डे वीक होता है, दो ऑफ होते हैं वीकली, बाकी नेशनल हॉलीडे सारे हॉलीडे आपको मिलते हैं। आपकी चैन की जॉब होती है, डेस्क जॉब होती है, आपको ऑफिस में वर्क करना होता है फाइलों के संबंधित। वही सब प्रमोशन भी अच्छे हैं। आप उन्नीस सौ सारी उन्नीस सौ पे ग्रेड की हैं, उन्नीस सौ से आप चौबीस सौ चौबीस सौ, उन्नीस सौ से सीधा आप अट्ठाईस सौ जाएंगे, अट्ठाईस सौ के बाद सीधा बयालीस सौ पे जाएंगे, बयालीस सौ छियालीस सौ। तो इसमें प्रमोशन काफ़ी अच्छे हैं और तीन चार साल में हर तीन चार पाँच साल में प्रमोशन होता रहता है, तो आप अच्छी पहुँच जाएंगे। डीएनसी की जॉब ज़्यादातर स्टेशनों पर होती है, यार्ड में होती है, गुड्स गार्ड या जो भी मेल गार्ड है उनको बुक करने के लिए ट्रेन क्लर्क की जॉब होती है। ये लोग बुकिंग करते हैं गुड्स गार्ड वगैरह की और इनकी शिफ्ट वाइज चलती है, दिन में तीन शिफ्टें लगती हैं और वीकली एक ऑफ होता है। इसमें प्रमोशन अच्छे हैं, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ के बाद अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ, बयालीस सौ।
तो इनमें उन्नीस सौ इनमें भी अच्छे प्रमोशन है। बस आपको जो सीसीटीसी है और ट्रेन क्लर्क्स में नाइट की शिफ्ट की दिक्कत रहेगी और बाकी जो अकाउंट्स क्लर्क्स और जूनियर क्लर्क्स हैं वो ऑफिस जॉब है, डेस्क जॉब है, उनमें आपको आ, किस सारे हॉलीडे, नेशनल हॉलीडे मिलते हैं, संडे सैटरडे मिलते हैं और आराम।
अब मिश्रा जी का क्या कहना है, अकाउंट क्लर्क इसमें अगर घर के पास हो तो सबसे बेहतर जॉब है, क्योंकि जॉब है पाँच दिन की है, कोई पब्लिक डीलिंग यहाँ पर इंटरेक्शन नहीं होने वाला है स्टेशन स्टाफ पर इसमें ट्रांसफ़र मिलना मुश्किल है। प्रमोशन यहाँ पर अच्छा हो जाएगा, चौवन सौ तक आप जा सकते हो आराम से सात से दस वर्ष में। नेक्स्ट दूसरी है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, ये भी मंथली मोस्टली आपके पाँच दिन वर्किंग जॉब है, जिसमें चार साल में मोस्टली बयालीस सौ मिल ही जाता है। थर्ड आपके ये रख रहे हैं C C T C commercial cum ticket clerk है। ट्रेन क्लर्क की जॉब बहुत बेकार है यहाँ पर, अगर कंट्रोल मिल गया तो और भी रोश है। फिर उन्होंने कहा घर के पास के लिए फर्स्ट आपका अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, second junior clerk cum typist है, फिर commercial cum ticket clerk CCTC और चौथे स्थान पर ट्रेन क्लर्क रख रहे हैं। ट्रांसफ़र चाहिए तो आपका सीसीटीसी में ट्रांसफ़र जल्दी होते हैं। तो एक साथ अपन सभी और भी एम्प्लॉय ने जो राय दी है वो बता देते हैं। इन्होंने भी दो तीन फिर वन फोर बताया है। अब जो अपन ने इनसे सवाल पूछा था, इन्होंने कहा पोस्ट प्रेफरेंस अकाउंट्स को सबसे पहले रखना है, ठीक है। ये भी अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट को पहले रख रहे हैं। ऑफिशियल जॉब है, बेस्ट बेस्ट प्रमोशन सबसे जल्दी है, एग्जाम देते रहिए, हर तीन साल में प्रमोशन लेते रहिए। तो ये इन्होंने सेम चीज़ बताई। एक और देख सकते हो अकाउंट क्लर्क, इसमें घर घर के, बाकी इन्होंने बताया कि दो तीन चार ये मोर हॉलीडे डेस्क जॉब है, accounts clerk cum typist, junior clerk cum typist है। एक है आपके रनिंग जॉब है जो सीसीटीसी है, और चौथे पे आपका वर्कलोड ज़्यादा है ट्रेन क्लर्क। देखिए जी यहाँ पर आप वीडियो देख रहे हो, थोड़ी बहुत रेलवे एम्प्लॉय वगैरह ऑलरेडी जो सिलेक्टेड हैं वो देख रहे हैं, तो ये चीज़ एक कैंडिडेट को प्रॉब्लम आ रही है, लेफ्ट हैंड की तर्जनी अंगुली में दिक्कत है, तो ये फॉर्म बोल रहे हैं किस पोस्ट से भरूं या फिर मेडिकल में इनका क्या इश्यू आ सकता है, जिन्होंने भी ये सेम रहता दी है। एक और एम्प्लॉई है फर्स्ट यहाँ पर जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, नौ से पाँच ड्यूटी है, no night all day holiday leaves, full office work, a posting in DRM office, two day weekly rest, यहाँ पर posting out of DRM office one day weekly rest, for more detail I can give interview. तो इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। फिर एक एम्प्लॉय जो सीनियर सीसीटीसी है मुंबई डिवीजन से, इन्होंने कहा लेवल थ्री का यहाँ पर जॉब सभी को पता है, अकाउंट्स हेडक्वार्टर में ड्यूटी रहेगी जो अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, और इनकी ड्यूटी हेडक्वार्टर या फिर जो डीआरएम ऑफिस है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, इसका ड्यूटी जो ट्रेन क्लर्क है ज़्यादातर साइडिंग गुड्स साइड में होती है, जो eight eight percentage H R M आते हैं, हाउस रेंटल जो अलाउंस रहता है। आरआरबी भोपाल से यहाँ पर ये जूनियर क्लर्क हैं। बेस्ट पोस्ट यहाँ पर इन्होंने कहा कि अकाउंट वाली है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, क्योंकि इसमें पोस्टिंग के चांसेस डीआरएम ऑफिस के ही होते हैं और ट्रेन क्लर्क में नाइट शिफ्ट रहती है, ये नाइट शिफ्ट वाला है, इसमें भी लग सकती है। और सीसीटीसी का मुझे इतना इनको आइडिया नहीं है, पोस्ट प्रेफरेंस इन्होंने भी दो तीन एक चार वाली दी है। इन्होंने बताया प्रमोशन अकाउंट और सीसीटीसी का बढ़िया है, नाइट शिफ्ट टाइपिस्ट वाले में नहीं होती है, अस्सी परसेंटेज केसेस में। ट्रेन क्लर्क और सीसीटीसी में नाइट शिफ्ट होती है, सिर्फ रिजर्वेशन क्लर्क मिलेगा, आठ से दो ड्यूटी रहेगी नाइट में, आठ एम दो पी एम। सीसीटीसी में फिर इन्होंने कहा कि क्या इनका काम रहेगा। अजमेर डिवीज़न से ये अकाउंटेंट है तो इन्होंने भी यहाँ पर अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट को पहली वरीयता दी है, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट को दूसरी है, फिर एक और चार मैक्सिमम जो एम्प्लॉई हैं ये वाली वरीयता दे रहे हैं, दो नंबर, तीन नंबर, एक नंबर और चार नंबर। एक और सीसीटीसी सीतापुर सिटी से हैं तो इन्होंने भी यही सेम चीज़ बताई है। तो मैक्सिमम जो एम्प्लॉई हैं इसी चीज़ को रिपीट कर रहे हैं। कुछ यहाँ पर जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट को पहले स्थान पर रखते हैं, फिर अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट को है। क्लर्क जो क्लरिकल जॉब है तीन दो दोनों ही में, ऑफिस टाइम जॉब होती है नौ से पाँच, इनकी पोस्टिंग डीआरएम ऑफिस या वर्कशॉप पर्सनल में होती है, जिसमें पाँच डे वर्किंग है और एनएच मिलेगा प्रॉपर पूरा। अब फाइनल कंक्लूजन पर पहुँचे उससे पहले आपको बता दूँ, एनटीपीसी में वैकेंसीज नाम मात्र की हैं, तो कल से सभी टीचर्स का प्लान रहा है 25 सितंबर 2024 से मॉर्निंग सुबह 11 बजे ये हैशटैग आपको ट्वीट करना है। टेलीग्राम पर भी इसको अपन डाल, इससे पहले भी डाला है और भी डाल देंगे, ताकि इसको आप कॉपी करके वहीं पर हैशटैग है उसमें गलती ना करो। तो आप यहाँ पर रेलवे मिनिस्टर है और अन्य आरआरबी को टैग करते हुए यहाँ पर ये RRB NTPC वैकेंसी इंक्रीज वाला हैशटैग है, इसको ट्रेंडिंग में लाने की कोशिश करनी है पूरी, ताकि मीडिया में मुद्दा बना रहे। तो उनसे यदि सवाल पूछे जाते हैं रेलवे मिनिस्ट्री से तो फिर वो वैकेंसीज कहीं ना कहीं बढ़ाने हेतु निर्देश आगे चले जाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जो रेलवे के चेयरमैन हैं उन्होंने भी लेटर लिखा है कि एम्प्लॉय की ज़्यादा आवश्यकता है वित्त मंत्रालय को स्वीकृति के लिए, तो ये चीज़ और ज़्यादा हाईलाइट होगी तो आसान हो जाएगी इनको स्वीकृति मिलना और पोस्ट बढ़ाने की भी यहाँ पर संभावना बनती है। इस प्रकार बहुत बार पहले भी हुआ, तो ये आपको चीज़ प्रथम प्राथमिकता पर फिलहाल देनी है, उसके बाद ये आप फॉर्म भरने वाली प्राथमिकता देंगे। अब देखिए यहाँ पर जो मैक्सिमम रेलवे एम्प्लॉय का कहना है अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसको वो प्रथम वरीयता पर दे रहे हैं, बिल्कुल शांति वाली है, ज़्यादा ट्रांसफ़र इसमें नहीं होंगी, प्रमोशन अच्छा हो जाएगा दोनों ही, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है और अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है। कोई काफ़ी एम्प्लॉय इसको एक नंबर पर दे रहे हैं, काफ़ी इसको दो नंबर पर दे रहे हैं, लेकिन जो ग्रेजुएट वाले देखी तो अकाउंट्स वाले को मैक्सिमम एक नंबर पर दे रहे थे और यहाँ पर भी दे रहे हैं, ज़्यादा यहाँ पर एक नंबर पर इसको दे रहे हैं account clerk cum typist. Second दे रहे हैं जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, तीसरे स्थान पर है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क और चौथे स्थान पर ट्रेन क्लर्क, वैसे ही वैकेंसीज कम है तो ये चौथे स्थान पर ही जा रही है। तो आप भी इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वरीयता दे सकते हो, जिस भी पोस्ट में आपका कट ऑफ और मेडिकल स्टैंडर्ड पास हो जाएगा और वो आपको मिल जाएगी। और कोई डाउट है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और न्यू कैंडिडेट अभी तक टेक्स्ट बुक का Pass Pro Join नहीं किया है, अपनी तैयारी यहाँ पर जांच नहीं रहे हैं, यदि आपका सिलेबस कवर नहीं फिर भी आपको मॉक टेस्ट देते रहना है, ताकि लास्ट में इतना कॉन्फिडेंस आ जाए कि शुरुआत में मेरे बहुत कम मॉक में नंबर आते थे और किस प्रकार धीरे धीरे आपने अपने आप में इम्प्रूवमेंट किया है, तो वो चीज़ आपको एग्जाम में कहीं ना कहीं एक अलग लेवल का आत्मविश्वास दिलाती है। और अपने आप को आप कमियां आप ढूंढ लेते हो ना, बार बार गलती करेंगे, मॉक टेस्ट देंगे तभी गलतियां करेंगे और उन कमियों को सुधार करेंगे तो ज़रूर आपका निश्चित रूप से SELECTION होगा। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।